शरद पवार जी के कुंडली में ऐसा कौन सा ग्रह है कि जो उन्हें बार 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 सिर्फ और सिर्फ कूटनीति करने के लिए, धमाके करने के लिए मजबूर करता है?
सवाल है देश के और महाराष्ट्र के सबसे बड़े नेता शरद पवार, कांग्रेस से एनसीपी और उससे पहले भी एक कांग्रेस एस इन्होंने बनाई थी। मगर जब आपने यह पूछा कि कौन सा ऐसा ग्रह है जो इनको इस तरह की अटकलबाजियां, क्रियाएं करने के लिए मजबूर करता है, वो है इनका लगन। इनका लगन जो है वो मंगल का लगन है, वृश्चिक लगन और मेष राशि। मेष राशि का स्वामी मंगल है और लग्नाधिपति मंगल है। आप ये सोचिए कि मंगल जो है, हर हमेशा मैंने दर्शकों से कहा है कि मंगल राजनीति को रिप्रेजेंट करता है। बाला साहब ठाकरे हों, शरद पवार हों या राहुल गांधी हों, कहीं ना कहीं मंगल रिप्रेजेंट करता हुआ इनको देश का दिग्गज और सबसे बड़ा नेता जो है वो बनाता है। और चाणक्य नीति हो, कौटिल्य नीति हो, राजनीति हो, इस इन नीतियों को, क्योंकि मंगल जो है आपके दिमाग को रिप्रेजेंट करता है, न्यूरो सिस्टम को रिप्रेजेंट करता है, और जब वो उस, उस इनकी इनके लगन में एक सूर्य भी बैठा हुआ है, जिसके कारण बीमार होने पर भी, किसी भी तरह का हताश होने पर भी ये जो है वो गिरते नहीं है, टायर्ड नहीं होते हैं। पिछले इलेक्शंस में मुझे याद है एक बड़े नेता से मेरी बात हो रही थी, बीमार होने के बावजूद भी ये 18 से 20 सभाएं लेते थे। तो आपके सवाल का जवाब है कि इनकी कुंडली में मंगल, शनि और गुरु, ये तीन ग्रह इतने उत्तम बैठे हुए हैं, जिसके कारण ये चुपचाप देश की राजनीति, महाराष्ट्र की राजनीति में अपनी वो साख कायम कर देते हैं जो आज तक किसी नेता ने नहीं की।
किसी नेता ने नहीं किया।